नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar Ujala और आप सभी के साथ मैं हूं ब्रजेश मिश्रा और आप सभी को आज एक खास वीडियो आप सभी को दिखाने जा रहे हैं। आप मेरे पीछे देखेंगे तो एक भाई ने इस नीलामी से Gopalganj से पिकअप खरीदा और इस गाड़ी को लेने के बाद वो आज तक पछता रहे हैं और क्या-क्या उनके साथ बीता है इस समय उनसे खास आज बातचीत होगी इस वीडियो में और जानेंगे कि किन किन परेशानियों का सामना करना पड़ा इस गाड़ी को लेने के बाद। हालांकि बिहार में बेरोजगारी है और बेरोजगारी में लोग रोजगार के नए नए अवसर को तलाश करते हैं। सोचा कि हम भी इस नीलामी से गाड़ी खरीदते हैं और अपने शौक सपने को पूरे करते हैं, अपने घर परिवार को खर्चा वगैरह चलाएंगे, गाड़ी से चला के रोजगार वगैरह करेंगे। लेकिन ये गाड़ी लेने के बाद वो आज तक पछता रहे हैं। क्या हुआ है उनके साथ, आज हम उनसे मिलते हैं और बात करते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
मेरा नाम किशुन दयाल शाह, घर मेरा लाल बेगी पड़ेगा, थाना उचका गांव, जिला Gopalganj, बिहार।
जी, ये गाड़ी आपने कब लिया था?
मैंने गाड़ी मतलब 4 दिसंबर 2020 में जब नीलामी का डेट निकला था तो मैंने गाड़ी का फॉर्म भरा।
अच्छा, क्या सोच के ये गाड़ी लिए थे कि हम?
मैंने तो गाड़ी का एक ही मतलब सोच था कि गाड़ी पिकअप ले लेंगे, अपना भाड़ा उड़ा चलाएंगे, अपना मतलब परिवार का जीवन यापन करेंगे, इसी भी से अपना गाड़ी लिए।
अच्छा, अभी क्या समस्या हो रही है गाड़ी लेने के बाद से, पूरा डिटेल में बताएं।
सर, गाड़ी
और जो भी नए लोग हैं या जो भी आला अधिकारी हैं, अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इनकी बातों को समझें और प्रयास करें कि इनका जो प्रॉब्लम है उसे दूर किया जाए। बताएं।
देखिए, मैंने जब गाड़ी लिया तो एक सोच था कि मैं अपने इस गाड़ी से चलाकर अपना बिजनेस करूंगा, मतलब जीवन यापन करूंगा। लेकिन गाड़ी लेने के बाद से जब मेरे को कागज़ मिल गया तो मैं कागज़ जाकर थाने पे दिखाया, थाना से गाड़ी लेके इशू मतलब गाड़ी रिलीज करा लिया। रिलीज कराने के बाद से लेके गए Gopalganj. Gopalganj लेकर गए तो इस गाड़ी में मुझे अस्सी हज़ार रुपया मतलब इंजन से लेके चाका चुकी देख लीजिए, चाका उका जब
अच्छा, गाड़ी का बेस प्राइस कितना था जब लिए थे उस टाइम?
गाड़ी का बेस प्राइस एक लाख पैंतीस हज़ार था, लेकिन मैंने गाड़ी एक पचपन पे लिया।
एक पचपन में। उसके बाद कितने खर्चे आए इसके डॉक्यूमेंट्स वगैरह?
अस्सी हज़ार रुपया, अस्सी हज़ार रुपया गाड़ी में मैंने खर्च कर दिया।
अच्छा,
उसके बाद से एक मतलब एजेंट से मुलाकात हुआ कि मतलब गाड़ी का कागज़ चाहिए, है ना, तो गाड़ी का कागज़ के लिए मैंने एक एजेंट को तेईस हज़ार रुपया दे दिया। बोला कि नहीं दस परसेंट लगता है, बाकी हमको कराने में लगेगा। तो मैंने उनको तेईस हज़ार रुपया एक के मुश्त दे दिया कि मेरे को का, कागज़ बना कर दे दीजिए। कागज़ बनाने के लिए उनको पैसा दिए। पैसा देने के बाद मुझको वो बुलाया, मैं जाते वहाँ गया। जाने के बाद से है ना साहब से बात कराया। साहब से बात कराने के बाद से वो बोले कि आप गाड़ी लेकर आइए पहले वेरिफिकेशन में। वेरिफिकेशन में मैंने गाड़ी लेकर गया तो बोले कि नहीं आपका गाड़ी का कागज़ मतलब कलर ठीक नहीं है, आप डेंटिंग पेंटिंग करा लीजिए। मैंने डेंटिंग पेंटिंग भी कराया। उसके बाद से फिर गाड़ी का गाड़ी लेकर गए। गाड़ी ले जाने के बाद गाड़ी देखे और बोले कि आपका गाड़ी बनने लायक कागज़ बनने लायक नहीं है। हम कही वजह क्या है? तो बोले कि आपका गाड़ी का मतलब दूसरा वेरिफिकेशन में बोले कि आपका गाड़ी का नंबर जो है चेचिस नंबर वो पंच किया गया है है ना।
तो जब चेचिस नंबर गलत था तो नीलामी इसको कैसे किया गया?
तो मेरे को तो मालूम नहीं था, मेरे को जो मतलब पेपर वहाँ देखे, गाड़ी का, का ऑप्शन देखे तो मैं फॉर्म अप्लाई किया, है ना। तो मेरे को मालूम नहीं होता था कि इस तरह का मतलब झंझट है। अगर झंझट होता तो मैं तो कान पकड़ लिया हूँ कि मैं कभी गाड़ी लूँ।
अच्छा, फर्स्ट टाइम गाड़ी लिए थे?
मैंने फर्स्ट टाइम गाड़ी लिया है ना, कि नहीं गाड़ी लेकर अपना जीवन यापन करेंगे, कोई है नहीं बैकग्राउंड हम लोग का यही है, है ना। तो वहाँ गए तो बोले कि नहीं होगा, पंच किया गया है। हम बोले कि पंच कैसे किया गया है, इंजन नंबर सही है, चेचिस नंबर सही है, है ना। दूसरे जगह अगर पंच किया गया होता तो हम मानते, है ना। इंजन नंबर सही बता रहा है, चेचिस नंबर सही बता रहा है, कागज़ सेम बता रहा है, है ना। तो बोले कि वेरिफिकेशन करने के लिए हम कागज़ भेजेंगे सिवान, सिवान का नंबर है बी आर उनतीस तिरानवे चालीस इसका नंबर है। तो सिवान में गया आर टी ओ के पास, आर टी ओ ऑफिस, वहाँ जाकर बोले कि वहाँ से कोई कागज़ आया है, यहाँ से बोले कि जाकर आप पता कीजिए। तो मैंने वहाँ पता किया तो बोले कि आपको आने का कोई ज़रूरत नहीं है, आप Gopalganj से लिए हैं, Gopalganj आर टी ओ से आप कागज़ लीजिए।
अच्छा।
उन लोग का काम होगा सिवान से कौन सा कागज़ चाहिए, क्या चाहिए, वो लोग खुद लेकर जाएंगे। लेकिन हमको ये ऑफिस वाले वहाँ बीसन बार भेजे, कोई हमको वहाँ जाने से फ़ायदा नहीं हुआ। उसके बाद से मैंने नेट पे सर्च करके उस पार्टी के घर गया जहाँ से गाड़ी पकड़ाई थी। वहाँ क्या नाम है उनका, <clears throat> Habibullah Ansari, Hussain की हबीबुल्लाह ऐसे कैलगढ़ के हैं, उनके घर गए तो उनसे हम कागज़ मांगे कि आपका गाड़ी कैसे पकड़ाया, वो कागज़ दिए। उसके बाद से वो बोले कि नहीं नहीं हमने गाड़ी बेच दिया है बघेजी बरेली में। तो मैंने बरेली भी गया, उनसे भी डॉक्यूमेंट लेकर आया हूँ। टोटल मेरे पास ये डॉक्यूमेंट है, है ना। देखिए ये है हबीबुल्लाह कैलगढ़ सिवान, है ना। ये हबीबुल्लाह का कागज़ है, से लेटर।
सेल लेटर।
और ये है राजकुमार गुप्ता, स्वर्गीय मुनार शाह, बघेजी बरेली, बरेली जिला Gopalganj. वहाँ से टोटल चीज़ मतलब मिल रहा है, इंजन और चेचिस नंबर सेम।
हम्म,
उसके बाद से भी वो लोग बोले कि आपका कागज़ नहीं बनेगा। तो मैंने हार पाँच के एक जनता दरबार में एप्लीकेशन दिया, उसका भी सुनवाई नहीं हुआ।
जी,
फिर उसके बाद से मैंने सोचा कि अब मैं कहाँ जाऊँ, तो राकेश सर के पास गए।
जो एक्साइज सुपरिटेंडेंट है।
हाँ हाँ हाँ, राकेश सर के पास गए, दो बार गए। राकेश सर दो बार हमारे सामने फ़ोन किए कि ये लड़का का कागज़ सब कुछ सही है, उसके बाद से इनका कागज़ क्यों नहीं बन रहा है, है ना। तो कन्हैया सर हैं और एक अनुराग जी, वो लोग बोले कि ठीक है आप आइए। हमको बुलाए और हमको पूरा डोज भर दिए।
है ना, कि आप क्यों वहाँ गए, क्यों शिकायत किए, आपका कागज़ कितना ही पैसा दोगे नहीं बनेगा, है ना।
शिकायत की है, नहीं बनेगा।
मैं हार पास के गाड़ी खड़ा करके रख दिया हूँ, अब क्या करूँ। उसके बाद उसके बाद से भी अभी दिसंबर में, इस दिसंबर में जिला पार्षद ओम प्रकाश जी के पास गए।
देख सकते
ओम प्रकाश जी एक रोज़ गए थे हमारे साथ आरटीओ ऑफिस, जाके बात की कन्हैया जी से कि जब इस गाड़ी का कागज़ नहीं बनना था तो आप लोग नीलामी क्यों कराए, और आप आज बोल रहे हैं कि नहीं इसको स्क्रिप्ट में कटवा दीजिए। जब स्क्रिप्ट में ही कटवाना था तो नीलामी क्यों किए, है ना। तो बोले कि हम कागज़ भेजे हैं सिवान, सिवान में मतलब पाँच जनवरी 2023 तक आपको बता दिया जाएगा कि क्या होगा।
क्या होगा,
उसके बाद से तीन चार रोज़ इधर भी गए, कोई मतलब जवाब नहीं मिल रहा।
जवाब नहीं मिला है।
हम्म।
तो देखे जितने भी जो भी बिहार के लोग हैं वो देखें और बिहार सरकार भी देखे कि कैसे यहाँ पे जहाँ पे रोज़गार को लेके लोगों में काफ़ी सारी दिक्कतें हैं कि कैसे रोज़गार हम करें, वहीं पे अगर रोज़गार को लेके कोई आम आदमी अगर गाड़ी खरीद लेता है तो उसके सब सपनों को कैसे चूर चूर किया जाता है आप देख सकते हैं। नॉर्मल परिवार से आते हैं, घर इनका देख सकते हैं, गाय वगैरह झोपड़ी है, छोटा फैमिली है, परिवार है और परिवार को खर्चे चलाने के लिए इन्होंने पहली बार गाड़ी नीलामी से लिया और पहली बार ही इन्हें इतना भाग दौड़ करना पड़ा। उसके बाद भी अभी तक गाड़ियों को जो भी डॉक्यूमेंट्स पेपर जो मिलने चाहिए वो नहीं मिला है। गाड़ी को हम अगर आपको दिखाएं तो यही पिकअप है और इन्होंने लिया है तकरीबन 2020 में लिए थे इस गाड़ी को।
जी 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 सर।
अब तीन साल गुजर चुके हैं लेकिन अभी तक प्रशासन द्वारा आश्वासन के सिवाय इन्हें और कुछ नहीं मिल रहा है। जो भी बड़े अधिकारी हैं अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनसे हमारी नम्र अपील रहेगी कि इनका जो भी समस्या है उनको दूर किया जाए, ताकि सरकार के खिलाफ जो भी मन में है गलत तरह की भावनाएं लोगों के अंदर न फैले और वो सरकार पे भरोसा करे। क्या अपील करना चाहेंगे सरकार से?
सर मैं अपील कर, करना चाहता हूँ बिहार सरकार से कि मेरा जो समस्या है कागज़ का, ये कागज़ का मतलब किसी तरह हमारा कागज़ दिला दे, है ना। हम गरीब के परिवार से हैं। दूसरी चीज़ है कि नेता से लगाई और प्रशासन से मेरा जो विश्वास था वो gopalganj वो नहीं है।
Gopalganj
मैं प्रशासन के पास भी गया, राकेश सर अब उतना माने अच्छा पदाधिकारी हैं, उस कोई बात नहीं रहा।
बड़े उनका भी कोई बात नहीं सुन रहा है।
उसके बाद से मैं जिला पार्षद ओम प्रकाश जी के पास गए, है ना, कोई सुनवाई नहीं हुआ।
जनता दरबार भी गया,
जी जी, जनता दरबार में भी एप्लीकेशन दिए, मेरा कोई सुनवाई नहीं हुआ, तो मैं तो थक चुका हूँ। जो भी मतलब पदाधिकारी हैं, मैं उनसे नम्र निवेदन है, नीलामी अगर कोई लेता है तो मेरे जैसे अगर कोई परिवार है तो उसका घर नहीं चलेगा, वो कल ही उसका मतलब विदाई हो जाएगा घर से।
एक गरीब आदमी के लिए बहुत बड़ी रकम होती है दो ढाई लाख रुपया। नीलामी का जो प्रोसेस होता है, गाड़ी लेने से लेके गाड़ियां घर तक आते आते काफ़ी सारे पैसे उसमें खर्च हो जाते हैं। गाड़ी को बनवाना पड़ता है, इंश्योरेंस वगैरह जो होते हैं वो अलग हैं, थानों के चक्कर जो लगते हैं वो अलग हैं, जो भाई साहब के अभी लगे हुए हैं चाहे लग रहे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं। तो ऐसे में कैसे लोग बिहार सरकार से जो भी नीलामी की गाड़ियां हैं वो कैसे खरीदे, कैसे विश्वास करें कि हम यहाँ से गाड़ियाँ लें, और कैसे लोग सोचे कि हाँ हम इस नीलामी से गाड़ी लेके हम अपने परिवार का जो भी खर्चा है बिजनेस वगैरह करके हम इसे चला सकते हैं। काफ़ी सारी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है इस गोपालगंज के नीलामी या पूरे bihar nilami की बात की जाए तो कहीं ना कहीं जो आम नागरिक हैं उन्हें दिक्कत हो रहा है। जो बड़े हैं आप लोग समझते होंगे उनके लिए कोई मुश्किल नहीं है, वो डेली दो चार दस गाड़ियाँ लेते हैं और उनका डॉक्यूमेंट्स चुटकियों में बन जाता है। लेकिन आम जनता जो होती है उन्हें सिर्फ धक्के मिलते हैं और आश्वासन मिलता है। तो ये वीडियो और ये जानकारी आप लोगों का कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। कोई राय सुझाव है तब भी आप हमें कमेंट जरूर कर सकते हैं। मिलते हैं एक नए जानकारी एक नए वीडियो के साथ, तब तक आप लोग रखिए अपना खूब सारा ख्याल। नमस्कार।